हेलो बच्चों, लेट्स रीट दा कोश्चन, दा कोश्चन इस दू तो देखिए इस कोश्चन को करने के लिए हमें जो की कॉंसेप्ट में हमें पता होना चाहिए जब कोई चार्ज पार्टिकल एंटर करेगा इन मागनेटिक फील तो उस पर क्या लगेगा मागनेटिक फोर्स लगेगा जिसको लॉर्च फोर्स भी कहते हैं और जिसकी वैल्यू जो होती है होती है जहां पर क्यू चार्ज है वी स्पीड है चार्ज पार्टिकल की और बी जो है वह मैं अपनलगेगहे टो सबसे पहले पहले हैं से जो है वो जादा क्या कहते हैं वह रोटेट करती है यह सका ==== हो जाएगा और एक इसका magnetic meridian होता है जो हलका सब tilted होता है विद्धा angle of 11 degree जिसको हम angle of declination भी कहते हैं तो यह magnetic meridian का north pole जिसको N- लिख देती हूं और यह इसको मैं S- लिख देती हूं तो यह magnetic poles है आपके तो magnetic poles है इसका मतलब जो सब्सक्राइब करती है जिसका एक permanent magnetic field होता है जिसमें magnetic field lines होती है वो नौट से तो क्या होती है जन्रेट होती है और साउथ में आकर क्या हो जाती है तर्मिनेट होती है नौट से क्या होंगी की जो डारेक्शन है अगर मैं मैं इसका इक्वेटर बनाऊं तो इसका इक्वेटर इस तरह से बनेगा इसका इक्वेटर हो गया मैं इस पॉइंट पर आजोगो इस पॉइंट पर देखो यह इस तरहर इक्वेटर और मैंगनेटिक यहां पर यहां पर इक्वेटर पर है इसका मतलब अब देखो का voyant radiation को ionize करते हैं तो यह क्या करेंगे चार्ज्ड है है यह Magnetic had to be deflect हों घ्री कि अब क्या होगा चार्ज आदगょ च्छ नगें लगेगा जो फो कि character क planner के थिश्ध बराबर होगा sprawdź के जहां क्यों कि यहां पर डायरेक्शन जो है और सर्फेस के परपेंडिक निकुला है जबकि इस पर इक्वेटर पर जो है वह लेस देन पोल्स है तो इक्वेटर पर पहुंचने के लिए उसको ज्यादा काइनेटिक एनरजी की ज़रत होगी अगर काइनेटिक रेज को क्योंकि जब पोल्स पर माइनेक फील्ड जो है वो स्टॉंग है उसकी वज़े से क्या होगा कि जो कॉस्में है वह और कर दूर डिफलेक्ट हो तो अगर इन maca मागन फोर्स लगा इने बद्रॉंचना है तो क्या होना चाहिए एक्वेटर पर पहुंचने के लिए इनको जादा energy की required होगी need more kinetic energy more kinetic energy to reach equator क्योंकि हम जानते हैं कि जो force है वो QBB है चीक है और similarly जो kinetic energy है that is also proportional to V का square velocity square के proportional होती है तो यहां से हमें equator पर पहुशने के लिए ज्यादा kinetic energy की ज़रत होगी क्योंकि force पर जो magnetic field is strong है जिसकी वज़े से जो force पार्टिकल पर जो force लगता है जिसकी वज़े से जो cosmic rays होती है वो deflect away from equator हो जाती है तो equator पर पहुशने के लिए इस force के against इनको कुछ energy required होगी इसका मतलब उनको ज्यादा kinetic energy की ज़रत होगी यहां तक पहुशने के लिए ठीक है हमारा जो option है require greater kinetic energy to reach the equator than the poles वो option हमारा बिलकुल correct हो जाएगा I hope you understood well all the best